नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार comics, JADU KA DANDA PART 2। मामा भांजे की बात सुनकर तट पर मछलियां पकड़ रहे मछेरों में खलबली मच गई। वे सभी सोने की मछली को पकड़ने के लिए नदी में कूद पड़े। सोने की मछली? जाल डालो जल्दी, कहाँ है? जाने ना पाए, नाव तेजी से बढ़ाओ। सोने की मछली कहीं होती तभी तो हाथ लगती। हाँ, एक लाभ यह हुआ कि वे मछेरे मामा भांजे की तेजी से भागती नाव को खेकर किनारे पर ले आए, बच गए। हे भगवान, लाख लाख शुक्र है तेरा। कौन हो तुम लोग? बिना पतवार के नाव में सवार होकर कहाँ जा रहे थे? कहाँ है सोने की मछली? हम लोग राजा के मछेरे हैं। इस नदी में सोने की मछलियाँ होती हैं। राजा ने हमें उन्हें पकड़ने का काम सौंपा है। एक एक मछली दस दस हजार रुपए की होती है। आप राजा के मछेरे? धन्य भाग हमारे। हमारे सरदार के पास चलिए, वह आपसे मिलकर बहुत खुश होंगे। चलो। मछेरों का सरदार एक बेहद मोटा बूढ़ा था। उसकी दो बेटियां थीं। वे दोनों भी बेहद मोटी और कुरूप थी। मछेरे मामा भांजे को ले सरदार की झोपड़ी के पास आए तो वह चबूतरे पर पसरा बैठा हुक्का पी रहा था। उसकी दोनों बेटियां पास में खड़ी थी। सरदार, ये राजा के मछेरे हैं। कहते हैं इस नदी में सोने की मछलियां रहती हैं, उन्हें पकड़ने आए हैं। राजा के मछेरे, सोने की मछलियां? अरे ये तो हमारे जाति भाई हैं, इनकी खातिर करो। क्यों भाई, इस नदी में सोने की कितनी मछलियां हैं? हमें भी सिखा दो उन्हें पकड़ना। हाँ हाँ, जरूर सिखा देंगे। आप भी राजा साहब के लिए पकड़ा करना। एक मछली पकड़ने के बीस रुपए मिलेंगे। तुम तो हमारे लिए देवता बनकर आए हो, आओ पधारो। और मामा भांजे की खातिर शुरू हो गई। उनके सामने खाने पीने की बेशुमार चीजें सजा दी गई। सरदार की दोनों मोटी लड़कियों ने मामा भांजे को पंखा झलना शुरू कर दिया। खाओ जी, धन्य भाग हमारे, आप आए, अब आप यहीं रहें। मैं अपनी दोनों लड़कियों की शादी आपसे करके आपको अपना दामाद बना लूंगा। क्या तुम्हें यह रिश्ता मंजूर है? खाना खाकर मामा भांजा आराम करने के लिए एक झोपड़ी में ले जाए गए। यह झोपड़ी अब तुम्हारी ही है, आराम से यहाँ रहो, खाओ पियो, मौज करो। अब तुम हमारे सरदार के होने वाले दामाद हो। मछेरा चला गया तो भांजे, यह तो फिर फंस गए। हाँ मामा, यहाँ से भागने की अकल लड़ाओ, वरना इन हथनियों से शादी करनी ही पड़ेगी। जीवन में दूसरी बार मामा भांजे ने अपनी अकल का इस्तेमाल करना शुरू किया। सोचा कि रात में जब सब सो जाएंगे तो यहाँ से भाग चलेंगे। राम राम करते रात हुई, अंधेरा छाया तो चुपचाप भांजे दरवाजा ढांप दो ताकि लोग समझें कि हम अंदर ही हैं। ठीक है मामा जी। अरे अंधेरे में आप लोग कहाँ जा रहे हैं? दीपक लेकर आया था, सोचा अंधेरे में आप दोनों परेशान होंगे। यह कमबख्त कहाँ से आ टपका? जी में आता है पाजी का मुंह नोच लूं। झोपड़ी में दीपक जलाकर सरदार चला गया तो क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? अब कौन आया? उफ, आओ तुम भी आओ, करो नाक में दम। माफ करना हुजूर, रात में इसलिए आया कि कोई देख न ले। मैं मछेरों का छोटा सरदार हूँ। मामा जी, अक्ल अक्ल, अब अक्ल लड़ाऊं? हमारा बड़ा सरदार बहुत लालची आदमी है। वह सोने की मछली पकड़ना सीख कर आपको मरवा देगा। आप जरा होशियार रहिएगा। मामा जी ने सही समय पर अकल लड़ाई। छोटे सरदार को ही सोने की मछली पकड़ने की तरकीब सिखाने के बहाने वे दोनों वहां से रफू चक्कर हो गए। छोटा सरदार उन्हें नदी के किनारे बनी अपनी झोपड़ी में ले गया। आप लोग यहीं छिपे रहें, मैं अभी दीपक लेकर आता हूँ, तब बातें करेंगे। जल्दी आना, हमें सोना भी है। हाँ, छोटा सरदार दीपक लेने गया तो क्यों मामा, मौका अच्छा है, भाग चलें? नहीं भांजे, भागकर जाएंगे भी कहाँ इस समय, फिर पकड़े गए तो मुसीबत होगी। हमने अभी तक अक्ल ही का इस्तेमाल किया है, सरपंच की दूसरी बात पर काम नहीं किया। कौन सी दूसरी बात? हमें इस मुसीबत से छुटकारा पाने के लिए हाथ पैर भी हिलाने चाहिए। समझ गया मामा। बस मामा भांजा जीवन में पहली बार पूरे मन से हाथ पैर हिलाने के लिए भी तैयार हो गए। झोपड़ी के दरवाजे की ओट में वे दोनों एक एक ईंट पकड़कर खड़े हो गए। जैसे ही मछेरों का छोटा सरदार दीपक ले झोपड़ी में घुसा, ये ले सोने की मछली, ले सीख उसे पकड़ना। हाय मरा। सिर पर चोट लगते ही सरदार बेहोश होकर गिर पड़ा। मामा भांजे ने उसे रस्सियों से जकड़ कोने में डाल दिया। इस बार पतवार भी ले लेंगे, नाव किनारे किनारे चलाएंगे। सवेरा होने से पहले ही हम नाव में बैठ यहाँ से दूर निकल जाएंगे। और पौ फटते ही मामा भांजा मछेरों की छोटी सी नाव में बैठ चल दिए। सरपंच ने ठीक ही कहा था भांजे, बिना अकल लड़ाए और हाथ पैर हिलाए मुसीबत से छुटकारा नहीं मिलता। हाँ मामा, अब तो मेरी भी अकल काम करने लगी है। चलते चलते किसी शहर के पास उन्होंने नाव रोकी। कुछ दूर पर घाट था, बहुत से लोग वहां नहा धो रहे थे। मामा, भूख लगी है। भूख तो मुझे भी बड़ी जोर से लगी है भांजे। घाट पर उस दिन कोई मेला लगा था। मामा भांजे भूख से बिलबिलाते मेले में घूमने लगे। न रहा गया तो एक चाट वाले की दुकान पर पहुंचे और, ए भाई चाट वाले, कैसे दी चाट? एक रुपए का पत्ता है बाबूजी, कितने दूं, याद करोगे? सुनते ही, भांजे जी तुम्हारे पास पैसे हैं? मेरे पास तो मामला खलास है। मेरे पास मेरे पास कहाँ से आए? कितने पत्ते लगाऊं बाबू? नहीं भाई, मुफ्त खिलाने हैं तो एक एक पत्ता खिला दो, पैसे नहीं हैं। जेब कट गई लगती है, कहाँ से आए हो? नौकरी करोगे? खाना कपड़ा मुफ्त, रहना मुफ्त, बदले में खोमचा बनाने में मेरी मदद करनी होगी। बोलो, हाँ कहो तो एक एक पत्ता चाट भी खिला दूंगा। जल्दी बोलो, और ग्राहक भी आ रहे हैं। हाँ चाट वाले भैया, काम तो अब करना ही पड़ेगा। सरपंच ने सच ही कहा था, हम नौकरी कर लेंगे, लाओ एक एक पत्ता।
यह बनी ना बात, बिना हाथ पैर हिलाए तो चाट भी नहीं खाई जाती बाबू। मामा भांजे दोनों ने निश्चय कर लिया कि वे अब आलस नहीं करेंगे, काम से जी नहीं चुराएंगे, चाट वाले का काम मेहनत से करेंगे। यह लो उबले हुए आलू, इन्हें छीलो, छिलके इस टोकरी में रखना। ये लो धनिया और पुदीना, सिल पर खूब महीन पीस कर चटनी बना लो, मसाले सामने रखे हैं, डाल लेना। यह दही का मटका लो, इस मथनी से इसे बिलो लो। इतनी ही मेहनत से काम करते रहे तो महीने में दस दस रुपए भी दूंगा। मामा भांजे ने पूरी मेहनत से काम किया। दोपहर को मेले में चाट की दुकान का काम शुरू हुआ तो मामा भांजे ने आवाज़ें भी लगाई। बम्बई की चाट वाला हाजमेदार पानी, जायकेदार पापड़ी, चाट वाला, चाट वाला मसालेदार चाट। बड़े मेहनती हैं दोनों। लोगों ने शौक शौक में पत्ते खरीदे और खाए। तो ओई माँ, ये दम आलू तो एकदम कड़वे हैं। आ थू, ये चटनी है या जहर? ओह, बतासों का पानी है या मिर्च का शरबत? सब लोग अपने अपने पत्ते फेंक बिना पैसे दिए चलने लगे। अरे भाइयों, पैसे तो देते जाओ, बोलो तो क्या हुआ? पैसे कैसे? अपना माल खुद चखो। चाट वाले ने चीजें चखी तो उसका सिर भन्ना गया। हर चीज में जरूरत से ज्यादा नमक और मिर्च मसाले थे। कितने मसाले डाले थे तुमने हर चीज में? आपने ही कहा था मसाले उधर रखे हैं, डाल देना, सो डाल दिए। चाट वाले का पारा सातवें आसमान पर जा पहुंचा। उसने डंडा उठाया तो मामा भांजा सिर पर पैर रखकर भागे। आगे आगे वे, पीछे पीछे चाट वाला। पकड़ो पकड़ो, चोर चोर, मर पाजी, हट परे। मामा भांजे की किस्मत अच्छी थी कि वे चाट वाले की नजरों से ओझल होकर दूर निकल आए। किसी खेत की मेड़ पर आकर दोनों बदहवास बने बैठ गए। भगवान ने भली करी, बच गए, वरना अस्पताल में पड़े होते। हमसे गलती हुई भांजे, हमें काम करते हुए भी अक्ल का इस्तेमाल करना चाहिए था। भला सारे मसाले डालने की क्या जरूरत थी? कुछ ही देर बीती थी कि लाठी कंधे पर रखे एक आदमी वहां आया। लाठी पर दो गुलेले टंगी थी। कौन हो तुम? कहाँ से आए हो? मेरे खेत में क्यों बैठे हो? परदेसी हैं भैया, भूखे हैं, प्यास भी लगी है। भूखे प्यासे हो तो सराय में जाओ, पैसे दो और खाओ पियो। यहाँ मेरी फसल क्यों खराब कर रहे हो? पैसे होते तो सराय या होटल में नहीं चले जाते। बिना हाथ पैर हिलाए पैसे ही कहाँ से आएंगे? हट्टे कट्टे हो, कमाते धमाते क्यों नहीं? काम हमें देता कौन है? काम करोगे? करेंगे। हाँ हाँ, बताओ। तो लो ये गुलेल, मेरे खेत की रखवाली करो। सवेरे तक किसी ने फसल को नुकसान नहीं पहुंचाया तो दोनों को पाँच पाँच रुपए दूंगा। सवेरे पैसे मिलेंगे, खाना तब खा लेना। गुलेल देकर किसान चला गया। तो दो रुपए उधार ही दे जाता तो उसका क्या बिगड़ जाता। ठीक है, अब काम करके ही खाएंगे। सारा दिन वे दोनों हो हो करके गुलेल से चिड़ियों को भगाते रहे। रात हुई तो ढेर सारे पत्थर लेकर मचान पर चढ़ गए। रात में फसल को नुकसान पहुंचाने कोई आएगा तो इन पत्थरों से भगाएंगे, गुलेल पर रखकर। मामा, आधी रात तक मैं सो जाता हूँ, फिर मैं रखवाली करूँगा, आप सो जाना। रात गहराई तो मामा ने खेत में एक जगह रोशनी सी देखी, झट गुलेल उठाई। एक तेज नुकीला पत्थर उसमें रख जो छोड़ा तो एक तेज चीख गूंजी। कौन था? जो भी था भाग गया। भांजे जी उठो, मुझे सोने दो। सवेरा हुआ तो वही किसान रोटी छाछ लेकर खेत पर आया। देखा मामा सो रहा है, भांजा बैठा खेत की रखवाली कर रहा था। मामा को जगाओ, लो रोटी खा लो, कोई आया तो नहीं था फसल काटने? आया था, मैंने ऐसी गुलेल मारी कि भाग गया। मामा किसान की आवाज़ सुनकर जाग गया था। गुलेल के पत्थर से भाग गया, कमाल है। यकीन नहीं तो आओ मेरे साथ, मैं बताता हूँ वह कहाँ छिपा था। चकित किसान मामा के साथ साथ खेत में घुस गया। मामा उसे वहां ले गया जहां रात को उन्होंने रोशनी देखी थी। यहीं छिपा था वह। यहाँ? अरे यह क्या? किसान के साथ साथ मामा ने भी देखा। वहां एक मटका रखा था, उसके मुंह पर कपड़ा बंधा था। यह मटका यहाँ कैसे आया? क्या हो सकता है इसमें? यह उसी बदमाश का होगा। मैंने पत्थर मारा तो हड़बड़ी में वह इसे यहीं छोड़ गया होगा। इसे फोड़ कर देखते हैं। नहीं भांजे, अकल से काम लो। मटके में सांप हुआ तो? बाप रे! इस मटके को मचान पर ले चलते हैं, वहां देखेंगे। हाँ यही ठीक है। भांजे जी उठा लो मटका। मटका उठाकर वे तीनों मचान पर आ गए। मटका बहुत भारी है, इसमें सांप वाप नहीं, शायद मिट्टी भरी है। नहीं, जब भांजे ने उसे उठाया था तो छन छन आवाज आई थी। इसमें जरूर सिक्के भरे हैं। इसे खोलकर ही देखते हैं। किसान ने एक झटके के साथ मटके पर बंधा कपड़ा हटा दिया। देखकर तीनों हैरान रह गए। मटका गले तक सोने की चमकदार अशर्फियों से भरा था। इतना धन देखकर तीनों खुशी से उछल पड़े। अशर्फियां! हे भगवान! चुप रहो, शोर मचाओगे तो सारा धन पंचायत छीन लेगी। हम इसके दो हिस्से कर लेते हैं, एक हिस्सा मेरा, दूसरा तुम्हारा। वाह, ऐसा कैसे होगा? हिस्से तीन होंगे। हम दोनों रखवाली न करते तो ये मटका कैसे मिलता? मगर खेत तो मेरा है, खेत ना होता तो मटका कहाँ मिलता? तुम रखवाली किसकी करते? मामा चुप भी रहो, अकल से काम लो, लड़े तो बात फूट जाएगी। इस किसान का कुछ नहीं बिगड़ेगा, खाता पीता आदमी है, हमारे हाथ से आती हुई दौलत निकल जाएगी। ठीक है भांजे, चुप हो जाता हूँ। किसान ने सारी अशर्फियां गिनकर आधी मामा भांजे को सौंप दी। लो उठाओ अपने हिस्से की ढेरी, मेरी जिम्मेदारी खत्म। अब इसे हिफाजत से रखना न रखना तुम्हारा काम है।
मामा, इन्हें ले कैसे जाएंगे? ठहरो, सोचने दो। मेरी मानो तो इन्हें भी मेरे ही पास जमा करा दो, हर महीने आकर थोड़ी थोड़ी करके ले जाना। काइयाँ है, इन्हें हम ले ही जाएंगे। बस मामा ने अपना मोटा खादी का कुर्ता उतारा, उसकी दोनों बाहें आपस में बांधकर उसे झोले जैसा बना, सारी अशर्फियां उसमें भर दी। यह हो गया हमारा बैंक। सुनो किसान भैया, ये गुलेल भी हमें दे दो। गुलेल? हाँ हाँ, ले जाओ, एक अशर्फी में। एक अशर्फी में दोनों गुलेलें खरीद कर अशर्फियों भरा थैला कंधे पर डाल मामा भांजा वहां से चल दिए। रास्ते में उन्हें एक जगह बहुत से तेज नुकीले पत्थर पड़े दिखाई दिए। भांजे जी, अपना कुर्ता भी उतारो, उसका झोला बनाकर ये पत्थर उसमें भर लो। अरे मामा जी, क्यों इन पत्थरों तले मेरा कचूमर निकलवाते हो? भला किस काम आएंगे ये पत्थर? बातों में समय न गवाओ, अब मेरी अकल हिरन की तरह भागने लगी है, जल्दी करो। चल भैया गबरू, मामा की अक्ल भागने लगी है, तू बोझ तले मर। भांजे ने भी अपना कुर्ता उतार कर उसमें पत्थर भर लिए। दोनों जल्दी ही एक सराय के पास पहुंचे। मामा, सराय, कुछ दिन मौज करो ना यहाँ। बोल मत, अब चार पैसे हाथ आए हैं, कोई काम धंधा करेंगे। दोनों सराय के सामने पहुंचे तो उसमें से आती स्वादिष्ट भोजन की गंध ने मामा को विचलित कर दिया। भांजे जी, तुम ठीक कहते थे, सराय में एक दिन रुक जाते हैं, खा पीकर आराम कर लेंगे तो शरीर में जान आ जाएगी। हाँ मामा, आखिर मेरी अक्ल ने भी तो काम करना शुरू कर दिया है। आइए आइए। क्यों भैया, तुम्हारी सराय में क्या क्या मिलता है? सब कुछ मिलेगा, मज़ेदार खाना, गुदगुदा बिस्तर, पैसे पेश की। मामा ने कंधे से अशर्फियों भरी गठरी खोली, उसमें से एक अशर्फी निकालकर सराय वाले को दी तो उसकी आंखें फट गईं। सुनिए, हमारी सराय में बड़े बड़े चूहे हैं, इस गठरी को आप हमारे पास जमा करा दें, कहीं चूहे न ले जाएं। नहीं। खाना खाकर मामा भांजे सोने लगे। तो हमें होशियार रहना है भांजे जी, सराय वाली की नज़र हमारी गठरी पर है। मेरी अकल भी चलने लगी है मामा जी। अशर्फियों वाली गठरी हम सिरहाने लगाकर सोते हैं, पत्थरों वाली गठरी कोने में रख देते हैं। उन दोनों ने ऐसा ही किया। अशर्फियों वाली गठरी सिरहाने लगाकर मजे से सो गए। सवेरे उठे तो देखा कोने में रखी गठरी गायब है। अब तुरंत यहाँ से निकल चलो भांजे जी, यहाँ खतरा ही खतरा है। चलो मामा जी। सराय वाले से आंखें बचाकर मामा भांजा सराय से निकल आए। इन पैसों से हमें कोई ऐसा काम करना चाहिए जिससे दिन मजे में कटते रहें। अब तो हमारे पास अक्ल भी है, हमारे हाथ पैर भी काम करने लगे हैं।
हमें चाट की दुकान खोल लेनी चाहिए, उसका हमें थोड़ा बहुत अनुभव भी है। नहीं भांजे जी, मैं सोचता हूँ कि इन रुपयों से हम कुछ भी ऐसा करें कि यह डूबे नहीं, बल्कि बढ़ता रहे। ऐसा क्या काम करें? मामा भांजे इसी सोच विचार में गुम चलते रहे चलते रहे, यहाँ तक कि वे थक गए। कुछ दूर पर एक प्याऊ था, वहाँ एक बुढ़िया पानी पिला रही थी। मामा भांजे ने उसके पास जाकर पानी पिया। बुढ़िया की शक्ल उन्हें कुछ जानी पहचानी लगी। माई, लगता है तुझे कहीं देखा है। लगता मुझे भी है। अरे नास पीटो, दीदे फूट गए हैं तुम्हारे, अपनी चाची तक को भूल गए, अकेले छोड़कर न जाने कहाँ सटक गए। अब कहते हो कहीं देखा है। वह बुढ़िया मामा भांजे की मकान मालकिन थी। दोनों उसे चाची कहा करते थे। मामा भांजे के शहर से लापता हो जाने के बाद वह बेचारी अकेली उन्हें न जाने कहाँ कहाँ खोजती रही। इसी चक्कर में उसके सारे पैसे खत्म हो गए। इस गांव के मुखिया से मैंने काम मांगा ताकि कुछ पैसे मिले तो शहर वापस लौट जाऊं। उसने प्याऊ पर बैठा दिया। कल मुझे पैसे मिलते तो शहर लौट जाती। हमारी अच्छी चाची, हम भी खासा पैसा कमाकर लौटे हैं। मामा भांजे ने चाची को आप बीती सुनाई तो चाची खुश हो गई। भगवान तेरा लाख लाख धन्यवाद, तूने इन दोनों को अक्ल दे दी। अब बोल क्या करें? चाची के कहने से मामा भांजे ने शहर के समीप एक गांव में जमीन खरीदी, एक ट्रैक्टर खरीदा, बड़ा सा एक फार्म बना लिया उन्होंने। नाम रखा उसका चाची फार्म। पूरी मेहनत और अकलमंदी से खेती का काम संभाला तो वे दिन दोने रात चौगुने संपन्न होते चले गए। एक दिन मामा भांजा शहर में चाची से मिलने आए। अरे सुना है शहर में वही जादूगर फिर आया है, मुझे उसका जादू दिखलाओ ना। वही जादूगर? हाँ हाँ जरूर चलेंगे। उसी शाम को वे दोनों चाची को ले जादू का खेल देखने पहुंचे। हम्म, बन जा बिल्ली। जादूगर ने खेल खत्म किया तो आपने हमें पहचाना? अरे तुम तुम कहाँ भाग गए थे? रुपए बनाने वाला जादू भी नहीं सीखा तुमने। वह जादू अब हम सीख गए हैं जादूगर जी। अब हमारे पास अक्ल का डंडा है और हाथ पैरों से पूरा काम लेने का मंत्र भी। मामा भांजे जादूगर को अपने फार्म पर ले गए। अक्ल के डंडे को घुमाकर हमने मेहनत का मंत्र पढ़ा तो देखिए यह सब कुछ बन गया। यह एकदम हमारा है। वाह, मेरा जादू तो नकली है, सच्चा जादू तो तुम्हारा है। क्यों चाची? हाँ भैया, मैं तो इनसे इन बातों को कहते कहते हार गई। जब ठोकर लगी तो खुद समझ गए। तो यह थी manoj comics की एक मज़ेदार कॉमिक्स। ऐसी ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।